Hi viewers, welcome back. तो आप समझ गए होंगे आज की रेसिपी कौन सी है। हाँ, ये है Gujarati Undhiyu. तो देखते हैं Gujarati Undhiyu बनाने का तरीका मेरी स्टाइल से। ये उंधियू की पापड़ी है जिसे सूरती पापड़ी भी कहा जाता है। तभी विंटर में ये बाज़ार में अवेलेबल है। इस तरह की पापड़ी आपको मिलेगी। तो बस इसे छील लेना है और दबा के ओपन कर लेना है। इस तरह से प्रेस कीजिए और ओपन कर लीजिए। इसका छिलका और दाने दोनों यूज़ करेंगे। ये नियर अबाउट हाफ के जी है। देख लेते हैं बाकी के मसाले। लहसुन लेना है वन फोर्थ कप, फ्रेश हल्दी के दो टुकड़े लेने हैं, अदरक के नियर अबाउट सात टुकड़े हैं, हरी मिर्च छः से सात लेनी है और नमक स्वाद अनुसार, हल्दी वन टीस्पून, हींग वन फोर्थ टीस्पून, अजवाइन वन टेबलस्पून और शक्कर थ्री टीस्पून। और ये है सिंग तेल। जो उंधिये का कंप्लीट कुकिंग है वो हम सिंग तेल में ही करेंगे। तो सबसे पहले इसका पेस्ट बना लेते हैं और हम पापड़ी को कुक कर लेंगे। पापड़ी को उंधिये का बेस भी कह सकते हैं हम। पहले उसे कुक कर लेंगे, बाद में सारे इंग्रेडिएंट्स। तो ये मसाले का पेस्ट रेडी है। अब हम इसके तीन पार्ट्स कर देंगे और जो पापड़ी है उसमें हम टू थर्ड पार्ट यूज़ करेंगे और बाकी का जो वन थर्ड है वो हम लास्ट में यूज़ करेंगे। तो पापड़ी के लिए मैंने एक कुकर ले लिया है और कुकर के अंदर हम डालेंगे थ्री टेबलस्पून तेल। इसमें डाल देंगे अजवाइन। अजवाइन का कलर चेंज हो जाए तो डाल देंगे हींग, उसके बाद हल्दी और जो मसाले का पेस्ट था उसमें से टू थर्ड पोर्शन हम डाल देंगे और इसे सौते कर लेंगे वन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर। और जब ये सौते हो जाए अच्छे से तो हमें डाल देनी है पापड़ी और पापड़ी को भी हमें हाई फ्लेम पर सौते करना है। पापड़ी के साथ डाल देंगे शक्कर। बस इसे इस तरह से चलाते जाइए, अच्छे से मिक्स कर लेना है।
और इसके साथ हम डालेंगे मीठा सोडा, वन एट टीस्पून मीठा सोडा है। इसे डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि पापड़ी का कलर हो सके उतना हरा रहे। और इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप पानी और एक बार फिर वापस से इसे मिक्स कर लेंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर हाई फ्लेम पर एक विसल होने के बाद गैस बंद कर देंगे। और अब हम बना लेते हैं मेथी की भाजी की वड़ी। तो इसके लिए मैंने लिया है चॉप की हुई मेथी की भाजी वन कप भरकर, अदरक के दो बड़े टुकड़े लेने हैं, दो हरी मिर्च, नमक स्वाद अनुसार, हींग वन फोर्थ टीस्पून और शक्कर तीन से चार teaspoon as per your taste. ये मीठा सोडा है दो चुटकी, हल्दी वन फोर्थ टीस्पून और लाल मिर्च पाउडर वन फोर्थ टीस्पून, सूखा धनिया पाउडर वन फोर्थ टीस्पून और अजवाइन हाफ टी स्पून, तेल वन टेबलस्पून, चावल का आटा वन टेबलस्पून, बेसन सिक्स टेबलस्पून और ये मल्टीग्रेन आटा है, ये तीन टेबलस्पून लेना है। तो सबसे पहले हम अदरक, मिर्ची, नमक और शक्कर का पेस्ट बना लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे बाकी चीज़ें, मेथी और जो बाकी के सूखे मसाले हैं वो सारे इसमें डाल देंगे। और जो अजवाइन है उसे हमें हाथ से इस तरह से मसल के डालना है। और साथ ही हम डाल देंगे तेल। और बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो आटा हमने लिया है वो सबसे आखिर में डालेंगे। तीनों तरह के आटे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें डालेंगे थ्री टेबलस्पून पानी। पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए। पानी ज़्यादा नहीं डालिएगा। और मिक्स करने के बाद इसे फाइव मिनट्स के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। वड़ी का बैटर तैयार है, अब इसे फ्राई कर लेंगे। तो छोटे बर्नर पर हाई फ्लेम पर मैंने कढ़ाई गरम कर ली है और बस इस तरह से इसे तेल में छोड़ते जाना है। छोटे छोटे बॉल्स हमें इस तरह से छोड़ देने हैं और इसे फ्राई कर लेना है। बीच बीच में स्टर करते हुए इसे फ्राई कर लेंगे।
और बस ये रेडी है, इसे निकाल लेते हैं। इस तरह का कलर देना है। और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है उंधियू का कन। इस तरह का कन अवेलेबल होता है बाज़ार में। तो बस इसे मैंने छील के वॉश करके इस तरह के टुकड़े मैंने कर लिए हैं। ये नियर अबाउट 200 ग्राम्स है और इसे भी हमें फ्राई कर लेना है। तो तेल में डाल देंगे और हाई फ्लेम पर बीच-बीच में चलाते हुए इसे फ्राई कर लेना है। इसे बस हल्का गोल्डन कलर देना है हमें, इस तरह का। और जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है शकरकंजी, Sweet Potato. तो उसको मैंने सिर्फ स्क्रेप कर लिया है और इस तरह के टुकड़े कर लिए हैं। और ये भी 200 ग्राम्स है और इसे भी फ्राई कर लेना है। हाई फ्लेम पर बीच-बीच में चलाते हुए इसे फ्राई कर लेंगे और इसे भी हमें लाइट गोल्डन कलर देना है, इस तरह का। और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है छोटे बैंगन। तो इसको हमें भर के बनाना है। एक टुकड़ा अदरक, एक हरी मिर्च, स्वाद अनुसार नमक और 2 टीस्पून शक्कर ली है और इसका मैंने पेस्ट बना लिया है। और अब इसमें बाकी के मसाले डाल देंगे। ये रजवाड़ी गरम मसाला है हाफ टी स्पून, थोड़ा सा हरा धनिया, जीरा पाउडर 1/4 टीस्पून, सूखा धनिया पाउडर 1/4 टीस्पून, हल्दी 1/8 टीस्पून और लाल मिर्च पाउडर 1/4 टीस्पून और 1 टीस्पून तेल। बस इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बैंगन के अंदर स्लिट्स लगाकर इसे भर लेना है। इस तरह से 2 स्लिट्स लगा देंगे और इस तरह से इसे भर लेंगे और इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने सिर्फ 1/4 कप तेल लिया है, ज़्यादा नहीं लीजिएगा। ये तेल हम उंधियू में यूज़ कर लेंगे। तो 1/4 कप तेल है और इसके अंदर मैं बैंगन फ्राई कर लूँगी। बस इसे हल्का सा इस तरह से घुमाते घुमाते चारों तरफ से इसे फ्राई कर लेंगे। ये रेडी है। मैंने इस तरह से बैंगन फ्राई कर लिए हैं और 2 केले लिए हैं, उन्हें 3 पीसेस में कट कर लिया है और इन्हें स्लिट्स लगाकर ओपन कर लेना है। जो 3 निशान दिख रहे हैं केले पे, उसमें बीच में हमें इस तरह से एक कट लगा देना है और हल्के से इसे इस तरह से ओपन कर देंगे। बस ये हो गया।
और जो हमने मसाला रखा था वन थर्ड पार्ट, उसमें से वन टीस्पून मसाला ले लेंगे और इसमें बाकी के सूखे मसाले डाल देंगे। हींग, जीरा पाउडर, सूखा धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर, इन सबको हमें वन एक टीस्पून डालना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें डालेंगे चार से पाँच बूंद तेल की, बस थोड़ा सा तेल डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इसे हम जो स्लिट्स लगाए हमने केले में, उसमें हम भर लेंगे और बस इसे रख देंगे साइड पर। और जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है हरा लहसुन। ये भी एक मेन इंग्रेडिएंट है उंधियू का। लहसुन पर इस तरह की हरी पत्तियाँ उगाती है जो हम यूज़ करेंगे। मैंने इतनी ली है फिफ्टी ग्राम्स। और लेना है ढेर सारा हरा धनिया। तो ये जो हरा लहसुन है उसे मैं वॉश करके चॉप कर लूँगी इस तरह से। और अब हम कर लेंगे उंधियू को असेंबल। तो ये पापड़ी हमारी रेडी है और इसमें हम डाल देंगे सारे इंग्रेडिएंट्स। तो जो बैंगन फ्राई करने के बाद जो तेल बचा है उसके अंदर हम डाल देंगे वन थर्ड पार्ट मसाले का और इसे हमें सौते करना है हाई फ्लेम पर। और उसके साथ डालेंगे हम रजवाड़ी गरम मसाला वन टीस्पून और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो हरा धनिया और हरा लहसुन है उसमें से हम आधा अभी डालेंगे, जो बाकी का आधा है वो हम बाद में यूज़ करेंगे। इसे अच्छे से सौते कर लीजिए। इसमें डालना है हाफ कप पानी। ये वन फोर्थ कप मैंने दो बार डाला है, टू टाइम्स वन फोर्थ कप। तो ये हाफ कप पानी है। पानी उबल गया है। अब हम इसे पापड़ी में डाल देंगे। जो मसाले का पानी है वो उबलने के बाद पापड़ी में डाल देना है। और बस जो हमने बाकी इंग्रेडिएंट्स रेडी किए हैं, जैसे मेथी की भाजी की वड़ी, बैंगन और दो तरह के कन और केले, इन सबको हम इसके अंदर डाल देंगे। और बस इसे एक ढक्कन लगाकर हाई फ्लेम पर बॉईल आने तक इसे गरम करना है। जब उबाल आने का आवाज़ आने लगे तो ढक्कन खोलकर इसे हमें मिक्स कर लेना है, लेकिन हम चम्मच यूज़ नहीं करेंगे। बस इस तरह से इसे मिक्स करना है।
और उसके बाद इसे वापस से गैस पर चढ़ा देंगे और स्लो फ्लेम पर ढक्कन लगाकर फाइव मिनट्स के लिए इसे कुक करना है। उसके बाद वापस से एक बार इसे मिक्स कर लेंगे दोनों तरफ से। और आपको ऐसा लगे कि बीच में मिक्स ना हो रहा हो तो सिर्फ एक या दो बार हल्के हाथों से चम्मच घुमा लीजिए और बस इसे वापस से चढ़ा देंगे और स्लो फ्लेम पर वापस से फाइव मिनट्स के लिए कुक करना है। ढक्कन निकाल कर एक बार वापस से इसे मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे गैस पे चढ़ाकर स्लो फ्लेम पर टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए कुक कर लेंगे। तो बस ढक्कन लगाकर टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए कुक कर लेना है। और अब हम चेक कर लेंगे हमारे वेजिटेबल्स पक गए हैं या नहीं। तो ये वड़ी भी रेडी है, एकदम से तैयार है वड़ी। और जो कन है, ऊंधियू का कन, वो भी रेडी है। सो ये ऊंधियू रेडी हो चुका है। जो हरा धनिया और हरा लहसुन हमने रखा था वो अब हम इस पर स्प्रिंकल कर देंगे और एक फाइनल मिक्स कर लेना है। और बस अब कर लेते हैं सर्व। आप देख सकते हो जो भी वेजिटेबल्स हमने डाले थे उन सब का टेक्सचर काफ़ी अच्छे से मेंटेन हुआ है। इसे आप फुल्का चपाती के साथ खा सकते हो या सिर्फ ओनली ऊंधियू भी एंजॉय कर सकते हो। The Gujarati Undhiyu is ready to serve.